अस्सलाम I hope you are doing really well जी, आज की वीडियो में टाइटल से देखिए पता चल गया होगा कि टाइम मैनेजमेंट की बहुत ज़बरदस्ती टिप्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। घर में क्लीनलीनेस, कुकिंग, किचन में बहुत ज़्यादा टाइम जो है वो मैनेज करना मुश्किल हो जाता है एक होम मेकर के लिए। तो सबसे पहले जो टिप है वो है बेड को सेट करना। बेड को सेट करने के लिए हमेशा फिटेड बेडशीट यूज़ करें। फिटेड बेडशीट जो होती हैं उसके ऊपर अगर आप सेकंड वाली भी लगा लेंगे तो वो बिल्कुल फिट रहती है और आपको पता है कि बेड की क्लीनलीनेस एक रूम की क्लीनलीनेस के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है। जब भी आप बेड को सेट कर लेती हैं तो पूरे रूम से ही क्लीनलीनेस की वाइब आना स्टार्ट हो जाती है। बार बार बेड को सेट करना भी मुश्किल होता है, तो use best choice is fitted bed sheets. Second tip, हमारे घर में कुछ ऐसे चीज़ें होती हैं जिनको कवर करके रखना बहुत ज़्यादा कंपलसरी हो जाता है। डाइनिंग भी उनमें से एक है। बहुत ज़्यादा मार्केट में वैरायटी ऑफ मैट्स की मिल जाती हैं। कुछ अगर आपने डेकोर भी उस पर करना है तो आपको इसके लिए इंपॉर्टेंट है कि कुछ चीज़ों को रखने के लिए उसके नीचे मैट ज़रूर लगाएं। इससे बहुत ज़्यादा क्लीनलीनेस मेंटेन रहती है। मैंने यहाँ पर डाइनिंग पर दो तरह के मैट्स लगाए हुए हैं। Same in the case refrigerator के ऊपर की साइड पर भी बहुत ज़्यादा डस्ट अकुमुलेट हो जाती है और बिल्कुल स्टक हो जाए तो उसकी रियल सरफेस जो है बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। इसके लिए आप जो है वो कोई सा भी कवर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर ये पॉकेट्स वाला कवर आता है जो कि एट ए टाइम बहुत ज़्यादा यूज़फुल भी है। काफ़ी ज़्यादा चीज़ें इसमें सेट भी हो जाती हैं और रेफ्रिजरेट को डस्ट फ्री भी रखता है। जहाँ बात की जाए कवर्स को सेट करने की, चीज़ों पर लाइनर्स लगाने की, तो वहाँ साइड टेबल भी इसमें इग्नोर नहीं हो सकते। जितनी भी यूज़ की चीज़ें हैं जिनकी सरफेस फ्लैट होती हैं और बड़ी होती हैं उन पर तो ईजिली हम कवर लगा लेते हैं, लेकिन कुछ ऐसे नैरो कॉर्नर्स होते हैं जहाँ पर हमें जहाँ पर लाइनर लगाना पॉसिबल नहीं होता। वो स्पेस इतनी नैरो होती है जैसे कि ये वॉल डिकोर यहाँ पर पॉसिबल नहीं है, तो मैं इसको डेली बेसिस पर इस हैंड ग्लव्स की मदद से डस्ट ऑफ कर लेती हूँ। विजुअल क्लटर को कम करने के लिए हमेशा बेड की तरफ आएँ। बेड जो ऐसी चीज़ होती है रूम में जहाँ पर क्लटर अगर थोड़ा सा भी हो, चाहे वो एक से दो क्लॉथ ही पड़े हों, तो बहुत मेस क्रिएट करते हैं। एट ए टाइम ही आप विजुअल क्लटर को कम करने के लिए सारी की सारी चीज़ें बेड से हटा देंगे तो क्लीनिंग की वाइब आना स्टार्ट हो जाएगी। इससे बहुत ज़्यादा टाइम बचता है, आपको क्लीनलीनेस मेंटेन करने के लिए लॉन्ग टर्म तक डीप क्लीनिंग नहीं करना पड़ती। So proper set up bed with the fitted bed sheet और विजुअल क्लटर को कम करने के लिए उसके ऊपर बिल्कुल मिनिमल सी चीज़ें होनी चाहिए जो कि ज़रूरत की हों। ब्लैंकेट्स वगैरह को भी ट्राई करें कि वो हटा दें और कबर्ड्स वगैरह में सेट कर दें। टाइम मैनेजमेंट के लिए घर में कोई भी चीज़ हो तो उसकी प्रॉपर असाइन जगह होनी चाहिए। जैसे ही आप उसको अपनी डेजिग्नेटेड प्लेस पर प्लेस कर देंगे तो तभी आप मिनटों में अपना काम ख़त्म कर सकते हैं। इसके लिए पहले आपको एक लॉन्ग टर्म की क्लीनिंग की तरफ जाना पड़ेगा। जब आप ये हैबिट जो है वो सेट कर लेंगे उसके बाद डेली बेसिस पर चीज़ों को अपनी डेजिग्नेटेड प्लेस पर रखना स्टार्ट कर दें।
इससे बहुत ज़्यादा जो है क्लटर फ्री इन्वायरमेंट लगना स्टार्ट हो जाता है। छोटी सी छोटी चीज़, चाहे वो नैपकिन्स हों, कोई बास्केट्स हों, जैसे कि ये यहाँ पर मैं नैपकिन सारे के सारे एक जगह पर सेट करके रख देती हूँ। जितने भी मुझे वीकली रिक्वायर होते हैं तो मैं यहाँ से लेकर यूज़ कर लेती हूँ और उसके बाद उनको वॉश करने के बाद यहाँ पर फोल्ड करके सेट कर देती हूँ। चीज़ों को उनकी अपनी प्रॉपर प्लेस पर सेट करने देने से आपकी सारी क्लीनिंग के टास्क जो है वो बहुत ईजीली कंप्लीट हो जाते हैं और आपको ज़्यादा जो है वो हौश पौश रूटीन में नहीं जाना पड़ता। छोटी सी छोटी चीज़ हो तो उसको प्रॉपर जगह असाइन करें और उसको दोबारा यूज़ करने के बाद वहीं पर प्लेस कर दें। फैमिली मेम्बर्स की नेक्स्ट टिप है फ्लोर की क्लीनिंग के लिए। फ्लोर की क्लीनिंग बिल्कुल लास्ट पर करें और इसके साथ अप टू डाउन टेक्निक को यूज़ करें। अप टू डाउन टेक्निक में आप ऊपर की साइड पर जितनी भी वॉल हैंगिंग्स या कोई डिकॉर पीस या कोई डस्टिंग करनी होगी उसको आप पहले से ख़त्म कर लेंगे। लास्ट में जब आप फ्लोर को क्लीन करेंगे तो वो सारी डस्ट जो कि अकोमुलेट हुई होगी आपके फ्लोर के साथ तो बिल्कुल लास्ट पर क्लीन हो जाएगी।
टाइम को मैनेज
करने के लिए जैसे हमें किचन के स्मार्ट टूल्स की ज़रूरत होती है, सेम इन द केस हमें क्लीनिंग के भी स्मार्ट टूल्स पर इन्वेस्ट करना चाहिए। और अगर आपने किचन क्लीनिंग या होम क्लीनिंग के लिए स्मार्ट क्लीनिंग गैजेट्स की मेरी वीडियो अभी तक नहीं देखी तो गो एंड चेक कि आपको कौन से स्मार्ट क्लीनिंग के गैजेट्स लेने चाहिए जिससे आपका काम बिल्कुल रिड्यूस हो जाएगा। आप इजीली अपने घर के बाकी कामों के लिए टाइम को मेंटेन कर सकेंगी। नेक्स्ट टिप है फर्नीचर को या अपने एंटीक फर्नीचर को बहुत ज़्यादा सेव रखने के लिए। जैसे कि ये सोफ़ा है, अगर आप कोई एंटीक पीस नहीं भी यूज़ करते हैं तो भी चीज़ों को सेव करने के लिए हमेशा कवर्स का यूज़ करें। इस तरह के सोफ़ाज कवर्स के साथ नहीं आते हैं और कुछ कस्टमाइज स्टिच भी कराना पड़ती हैं। जैसे कि इस सोफ़ा के कवर को मैंने कस्टमाइज़ करा के खुद स्टिच करवाया हुआ है। इससे इसकी नीचे की वेलवेट जो कि बहुत ही एंटीक है वो क्लीन रहती है, ख़ास तौर पर अगर आपके घर में भी बच्चे हैं। ये भी आपका बहुत ज़्यादा क्लीनिंग टाइम रिड्यूस होगा और आपको बार बार से उस वेलवेट को क्लीन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जस्ट आपने उस कवर को उतारना है और वॉश करना है और बहुत सारा आपका टाइम सेव कर लेना है। अपनी ड्रेसिंग या वैनिटी पर वही चीज़ें रखें जिनकी आपको रिक्वायरमेंट है। बहुत ज़्यादा मेस क्रिएट करना बिल्कुल भी एक गुड चॉइस नहीं हो सकता। जितनी भी डेली की आपको मेकअप की या कुछ भी चीज़ रिक्वायर है वही सेट करें। सेम इन द केस कपड़ों को फोल्ड करने की बजाय हैंगर्स में हैंग करें। हैंग कर किए हुए कपड़ों को आपको बहुत कम टाइम लगता है फोल्ड करने से और ये विजुअल क्लटर को भी कम करती हैं। इजीली एसेसेबल होते हैं तो मैक्सिमम कपड़ों को हैंग कर लेने से फोल्डिंग टाइम सेव होता है और बहुत ज़्यादा स्पेस भी बच जाती है।
सिर्फ ज़रूरत
की चीज़ें ड्रेसिंग टेबल पर रखने से आपका बहुत ज़्यादा टाइम भी सेव होगा और आपको क्लीनिंग टाइम में बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना पड़ेगा। ऐसे रूम्स जिनको हमें बिल्कुल भी रिक्वायरमेंट नहीं होती है डेली बेसिस पर, जैसे कि गेस्ट रूम, इसके डोर को क्लोज़ रखें, इससे बहुत ज़्यादा डस्ट वहाँ पर नहीं जाएगी और ड्राइंग रूम भी ऑल द टाइम आपके गेस्ट के लिए रेडी रहेगा।
किचन के लिए बहुत ज़बरदस्त टिप है कि जितनी भी आपको मस्ट रिक्वायर्ड डेली बेसिस पर बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाली चीज़ें होती हैं, उनको अपने राइट हैंड पर बहुत ज़्यादा एक्सेसिबल रखें। जैसे कि ये टी कॉफ़ी या शुगर के पॉट्स या सॉल्ट एंड पेपर या टी कप्स, इनकी डेली बेसिस पर मुझे बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है और बार बार इनको कैबिनेट से निकालना भी मुश्किल लगता है। इसके अलावा ये स्पाइस जार मैंने फ़र्स्ट वाले ड्रॉर में रखे हुए हैं, जिनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है मुझे जब भी खाना मैं बनाती हूँ। तो इनको इजी हैंडी करके रखा हुआ है। अगर बहुत ज़्यादा आपने अपर के पार्ट पर या लोअर पार्ट पर चीज़ें रखी होंगी, उनको मेंटेन करने में, निकालने में आप बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट कर सकते हैं। बेसिस पर कुछ ऐसे टास्क होती हैं, कुछ ऐसी टू डू लिस्ट होती है जिसको याद रखना बहुत ज़्यादा मुश्किल लगता है। अगर आप उसको रिमेंबर करने के लिए रिमाइंडर के तौर पर लगाना चाहते हैं तो किसी भी जगह पर लगा दें जहां आते जाते आपकी नज़र पड़े। रेफ्रिजरेटर पर मैग्नेट से कुछ भी मेन्यू प्लान करके लगा सकते हैं या डेली बेसिस के जितने भी काम होंगे आप उस पर राइट डाउन कर दें और आते जाते आपको याद रहेगा, नज़र रहेगी कि आज कौन सा टास्क डन करना है।
टिप।
बहुत ज़्यादा टाइम को सेव करती है। जब भी हम खाना वगैरह डाइनिंग पर खाते हैं तो बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें रिक्वायरमेंट की होती हैं, जैसे कि सॉल्ट, पेपर या कुछ ऐसी सीजनिंग जिनको बार बार लेने के लिए हमें उठना पड़ता है, या कुछ कवरिंग शीट्स हो गई या मैट्स हो गए जो कि डेली बेसिस पर डाइनिंग की रिक्वायरमेंट होती है। अगर हम वहाँ पर सेट नहीं करेंगे तो अगेन एंड अगेन हमें उठकर जाना पड़ेगा, जिससे बहुत ज़्यादा टाइम भी वेस्ट हो सकता है। तो चीज़ों को हैंडी रखें उनकी प्रॉपर प्लेस पर। डस्टिंग, क्लीनिंग या मिरर को क्लीन करने के लिए जितनी भी चीज़ें आपको रिक्वायर हैं उनके लिए एक बास्केट बना लें। इस तरह से आप चल फिर कर देख सकेंगे कि पूरे घर में जहाँ जहाँ रिक्वायरमेंट है क्लीनिंग की, वहाँ वहाँ आप ये बास्केट लेकर चलते फिरते बहुत ज़्यादा डस्ट ऑफ कर सकते हैं। एक ही जगह पर सारी चीज़ें होंगी तो आपको बार बार लेने के लिए जाना नहीं पड़ेगा। और इस बास्केट को हमेशा उसी जगह पर रखें जहाँ आप इजीली एक्सेसिबल हो। वहीं से आप इसको लेकर साथ साथ चलें। जहाँ जहाँ मिरर्स को क्लीनिंग की रिक्वायरमेंट हो उनको क्लीन कर दें, जहाँ पर डस्टिंग की रिक्वायरमेंट हो वहाँ डस्टिंग कर दें। इस तरह से आप बहुत ज़्यादा टाइम सेव कर लेंगी। और साथ ही अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो काइंडली लाइक भी कर दें, और अगर चैनल पर नए हैं आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। और इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकन को ऑल प्रेस कर दें ताकि सारी लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको टाइम पर मिल सकें। मिरर्स की क्लीनिंग को वीक में एक डे असाइन कर दें और जितने भी मिरर्स हैं उनको अच्छे से क्लीन कर लें। अगर लोअर साइड के मिरर्स हैं तो बच्चे बहुत ज़्यादा हैंड वगैरह लगाते हैं, उनको आप टू डेज़ के बाद ही क्लीन करें तो मेंटेनेंस रहती है। अगर लॉन्ग टर्म के नहीं है, लो एंगल के नहीं है और बिल्कुल ड्रेसिंग के हैं जहाँ पर बच्चों का हाथ वगैरह नहीं जाता तो उसको क्लीन करना जो है वीकली बेसिस पर ही बेस्ट रहता है।
टाइम को मैनेज करने के लिए एक और ज़बरदस्त सी टिप है। घर में बहुत ज़्यादा डिकॉर पीसेस भी बहुत ज़्यादा क्लेटर क्रिएट करते हैं और मैं ये टाइम टू टाइम सीख चुकी हूँ। लेकिन डिकॉर पीसेस ऐसी इन्वेस्टमेंट है जिसको बार बार आप जो है वो चेंज नहीं कर सकते या इसको डिक्लटर भी नहीं कर सकते। बट बेस्ट चॉइस है कि मिनिमल सा डिकॉर रखें और ना ही उसकी क्लीनिंग आपको डेली बेसिस पर करनी पड़ेगी। कुछ ऐसे इंटीक होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा डेली बेसिस पर क्लीनिंग की रिक्वायरमेंट होती है, जिससे बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो सकता है। सो मिनिमल सा डिकॉर रखें। सो ये थी आज की video. I hope you like. Thanks for watching. Stay connected. अल्लाह हाफिज़।